SANSKRIT DARSHAN चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा मैंने पहले बताया था कि हम कुछ नया करने का प्रयास कर रहे हैं और यदि हम इसमें सफल होते हैं तो आपको वीडियो और ज़्यादा देने का प्रयास करेंगे। अव्ययीभाव समास चल रहा है और हमने उसमें नित्य समास तक कुछ जानने का प्रयास किया है। अब तक जितने भी हमने सूत्र जाने हैं और जो सिद्धियाँ जाने हैं, जो शब्द जाने हैं, वो सब नित्य समास के अंतर्गत आते हैं। अब उसके बाद जितनी भी अब बताने का हम प्रयास करेंगे, आगे आने वाले जितने भी सूत्र हैं या जितने भी शब्द रहेंगे वो नित्य समास ना होकर के विकल्प से अव्ययीभाव समास होंगे। विकल्प से तात्पर्य क्या है? विकल्प से मतलब है कि अव्ययीभाव समास होगा भी और उसके साथ साथ वाक्य भी हो जाएगा। मतलब मतलब मैं अभी थोड़ी देर में आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। जैसे अब मैं थोड़ा सा सूत्र समझा दूँ। सूत्र इसमें मैं कम से कम पांच सूत्र बताने वाला हूँ। मैं लिखूँ, लिखे नहीं है मैंने इसमें। वो मैं पहली वीडियो जब मैंने अव्ययीभाव की बनाई, अव्ययीभाव समास की बनाई थी, तब मैंने उसमें सारे सूत्र लिख दिए थे। आप जा कर के वहाँ से अध्ययन कर सकते हैं। देख लेते हैं उदाहरण के रूप में, जैसे अप है, परि है, वही है, अंचु, ये सब अव्यय हैं अंचु को छोड़ करके। इनके साथ में यदि कोई पंचमी विभक्ति का जो शब्द होता है या पंचम्यांत इसको में बोला गया है, उसके साथ में अव्ययीभाव अव्ययीभाव समास विकल्प से होता है। पक्ष में अव्ययीभाव समास होता है और विपक्ष में वाक्य भी रहता है। ठीक है, चलिए इसमें थोड़ा सा मैं समझा दूं। जो सूत्र था वो सूत्र सबसे पहले था विभाषा। मैंने बताया था कि विभाषा को दो रूप में लिख सकते हैं। इसके दो सूत्र बना लीजिए, एक तो विभाषा और दूसरा इसी में तोड़ करके भट्टोजी दीक्षित ने अप परिबहिरंचवा पंचम्या, इस तरह से दूसरा सूत्र बना दिया। हालांकि सिद्धांत कौमुदी में दोनों एक साथ ही हैं, विभाषा अपपरिबहिरंचवा पंचम्या, इस तरह से है। भट्टोजी दीक्षित ने सुविधा के लिए इसको अलग कर लिया। विभाषा से तात्पर्य क्या है? विभाषा विभाषा का तात्पर्य होता है विकल्प। ठीक है, तो जब विभाषा सूत्र लग गया, इसके बाद में जितने भी सूत्र पढ़े जाएंगे, ये अधिकार सूत्र है। अधिकार का सूत्र का मतलब है कि इनके आगे आने वाले जितने भी सूत्र आएंगे वो इसके अधिकार में पढ़े जाएंगे, समझे जाएंगे। तो विभाषा कहता है कि आगे आने वाले जितने भी सूत्र हैं उनसे होने वाला जो शब्द है या समास है वो विकल्प से अव्ययीभाव समास हों। ये मतलब है इसका। विकल्प से मतलब अव्ययीभाव समास तो हो ही हो, साथ में वाक्य भी रहे।
क्योंकि हम जानते हैं वाक्य का ही संक्षिप्त होकर के समास बनता है, ठीक है ना। वाक्य जब संक्षिप्त किया जाता है, वाक्य संक्षिप्त कैसे किया जाता है? वाक्यों में जो विभक्तियां होती हैं, ठीक है ना, विभक्ति से जो चिन्ह होते हैं उन चिन्हों को लुप्त करके ही तो समास बनता है। एक होता है समस्त और एक होता है विग्रह। समास जब समस्त कर दिया जाता है तो उसमें जो विभक्तियां होती हैं, विभक्ति में जो चिन्ह होते हैं उनको ख़त्म कर दिया जाता है, तब वो समास बनता है, ठीक है। उसके बाद में इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम थोड़ा सा इसमें उदाहरण ले लेते हैं। जैसे अप अपपरिबहिरंचवा था सूत्र का नाम, जो सूत्र था अप परि वही और अंचु धातु से परे पंचम्यांत सुबंत शब्द का अव्ययीभाव समासो, ये इसका तात्पर्य है। उदाहरण के रूप में एक देख लेते हैं इसमें अपविष्णु, अप के साथ में क्या है, विष्णु शब्द है, तो ये क्या हो गया, अव्ययीभाव समास हो गया। और बाकी में क्या रहेगा, अपविष्णु, इसमें थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है, मैंने इसको यहाँ दर्शा दिया है, इसमें देख सकते हैं आप अपविष्णु, ठीक है। तो ये पंचमी विभक्ति के साथ प्रयोग किया गया है। ऐसे ही परिराजस्थानम, ये अव्ययीभाव समास है। परिराजस्थानात ये वाक्य है। बहिर्ग्रामम ये अव्ययीभाव समास हो गया। वही ग्रामात ये वाक्य हो गया। प्राग्रामम ये अव्ययीभाव समास हो गया। प्राग्रामम, ग्रामम नहीं ये ग्रामात होगा, ठीक है, प्राग्रामात ये अभी पूरा वाक्य हो गया। अवाक वृक्षम ये अव्ययीभाव समास हो गया। अवाक वृक्षात ये वाक्य हो गया। वाक्य कौन सा है, ये पंचमी विभक्ति का। जब पंचमी विभक्ति में आप जाकर के अध्ययन कर लें, अपपरिवर्जन एक सूत्र है, उसके बाद में तीन चार सूत्र और दिए गए हैं। अपपरिव अपपरिवहरंचवा पंचमी, उसमें भी सूत्र दिया गया है। आंग मर्यादा अभिविद्यो वाला सूत्र भी दिया गया है। ऐसे करके मैंने लगभग बहुत सारे सूत्र समझाए हैं। तो पंचमी विभक्ति, ठीक है, पंचमी विभक्ति का जाकर के आराम से अध्ययन कर लीजिए। कारक प्रकरण में जब तक वो समझ में नहीं आएगा आपको ये बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो ये विकल्प में जो वाक्य हैं वो पंचमी विभक्ति के हैं। अब बात आ जाती है थोड़ी सी और आगे, लौकिक विग्रह। मैंने बताया था कि जो लौकिक विग्रह है इसके बारे में चर्चा की है मैंने।
तो इसमें जो व्यवस्था दी है लौकिक विग्रह की, वो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि जो विग्रह होता है वो विभक्तियों का विस्तृत होता है, उस विभक्तियों को फैला देना ही विग्रह कहलाता है। इसमें भी वही है। जैसे अपविष्णु है, अपविष्णु का हमने जाना था कि अपविष्णु हो, ये इसका वाक्य हो गया। वही वाक्य लौकिक विग्रह भी उसका सेम उदाहरण वही है। विष्णु अप, अप इसमें थोड़ा सा बाद में रख दिया है, अंतर इतना है। अलौकिक विग्रह क्या होता है? अलौकिक विग्रह को मैं कई बार बता चुका हूँ कि जो विभक्ति है उस विभक्ति में प्रयुक्त होने वाला सुबंत, सुबंत नहीं सुप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है शब्द के साथ, तो वो अलौकिक विग्रह हो जाता है। जैसे विष्णु, ngसी और अप, ये अलौकिक विग्रह हो गया। राजस्थान परि, तो यहाँ पर राजस्थानात परि होना चाहिए, थोड़ा गलत हो गया है, ठीक है। राजस्थानात परि ये होगा इसमें, जैसे परि राजस्थानात यहाँ पे दे रखा है, वही लौकिक विग्रह भी होगा। तो राजस्थान ngसी परि, ये इसका अलौकिक विग्रह हो गया। ग्रामात बहिस या बहिर, ये इसका लौकिक विग्रह है। सभी जगह कहीं भी चले जाइए, लौकिक विग्रह जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ विभक्तियों का विस्तार ही होता है। इसलिए यहाँ पर जो वाक्य के रूप में दर्शाए गए हैं वही लौकिक विग्रह में दर्शाए गए हैं। और अलौकिक विग्रह में जो विभक्ति है उसका विभक्ति का एक वचन है, द्विवचन है, बहुवचन है, वो देख करके, जैसे ग्रामाद है, ग्रामाद पंचमी विभक्ति का एक वचन है, तो यहाँ पर ग्राम शब्द लिख करके पंचमी विभक्ति का एक वचन सुप प्रत्यय प्रयोग होकर के बाद में बहिस या बहिर शब्द का प्रयोग, अव्यय का प्रयोग कर लिया जाएगा। इस तरह से इसका अलौकिक विग्रह होता है। उम्मीद कर रहा हूँ ये आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा, मैं बहुत विस्तृत में समझा रहा हूँ। ये सारी बातें यहाँ पर एक सूत्र की खत्म हो जाती हैं। अब हम अगले सूत्र पर चलते हैं, ठीक है। अगला जो सूत्र है वो हमने जाना था लक्षणेना अभिप्रति आभिमुख्ये, मतलब अभि और प्रति, ये दो अव्यय हैं, इनके साथ सुबंत पंचमी विभक्ति, याद रखना पंचमी विभक्ति से युक्त यानी पंचम्यांत सुबंत शब्द का अव्ययीभाव समास होता है, लेकिन ये भी विकल्प से होता है और विपक्ष में वाक्य बना रहता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब लक्षणे ना, थोड़ा गलत बोल गया हूँ यहाँ, इसको बोल दिया मैंने लक्षणे वाले को, ये छोड़ दिया मैंने, इसको मैं थोड़ा बाद में समझाऊंगा, पहले ऊपर वाला समझ लीजिए। हम्म, ये मर्यादा अभिविद्य वाला छोड़ दिया है मैंने, जबकि ये बता दिया, गलत बता दिया। चलो, ये सूत्र आता है आंग मर्यादा अभिविद्यो, यानी आंग ये प्रयोग होता है। आंग का बचता है आ, आ अव्यय का पंचम्यांत सुबंत शब्द के साथ विकल्प से अव्ययीभाव समास होता है, ये इसका तात्पर्य है, ठीक है ना। जैसे आ जयपुरम, ये अव्ययीभाव समास हो गया, लेकिन आ जयपुरात ये क्या बन गया? वाक्य बन गया। आ कुमारम, ये अव्ययीभाव समास हो गया। आ कुमारेभ्यः, जैसे ये समझा दिया है आ कुमारेभ्यः, ये क्या बन गया? अव्ययीभाव समास बन गया। इसमें एक चीज़ समझने की है, मैंने पहले ही बताया था आपको, जो वाक्य होता है वही लौकिक विग्रह के अंतर्गत आता है। जो लौकिक विग्रह है पहले देखेंगे वो किस विभक्ति में है, किस वचन में है, उसी विभक्ति का उसी वचन का सुप प्रत्यय लगा दिया जाता है। जैसे कुमारेभ्यः, कुमारेभ्यः प्रयोग किया जाएगा बहुवचन में, तो कुमार शब्द लगा करके भ्यस प्रत्यय लगा दिया जाएगा बहुवचन वाला। और आंग हम जानते ही हैं, आंग इसमें अव्यय का प्रयोग है, तो आंग बाद में लगा दिया जाएगा, उसके बाद में ये पूरा प्रयोग कर दिया जाएगा, ठीक है। ये इसमें इतना है। आगे है लक्षणेन अभिप्रति आभिमुख्ये, वो भी बताया था मैंने अभी। अभि और प्रति, इन दो अव्ययों के साथ में सम्मुख के अर्थ में किसी को लक्षित करके जब प्रयोग की जाती हैं चीज़ें, तो सम्मुख के अर्थ में अव्ययीभाव समास होता है, लेकिन कैसे होता है? विकल्प से। ये भी विकल्प से ही है, ठीक है। तो जैसे अभ्यग्नि प्रत्यग्नि, अग्निम अभि और अग्निम प्रति, ठीक, ये दोनों इसमें प्रयोग किए गए हैं। अब यहाँ पर अग्निम प्रति और अग्निम अभि, यही लौकिक विग्रह हो जाएगा। इसमें अलौकिक विग्रह क्या होगा, इसको थोड़ा सा समझ लो। अग्निम अभि में अलौकिक विग्रह, क्योंकि अग्निम द्वितीय विभक्ति का है, एक वचन है, तो प्रयोग हो जाएगा अग्नि। तो द्वितीय विभक्ति का एक वचन क्या होता है? सो औजस अम, अम का प्रयोग कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। और बाद में क्या बचेगा? अभि। इस तरह से ये अलौकिक विग्रह हो जाएगा। ऐसे ही प्रति हो जाएगा अग्निम अम प्रति, अलौकिक विग्रह, फिर उसके बाद में पूरी सिद्धियाँ हो जाएंगी, ठीक है। चलिए अब अंतिम देख लेते हैं सामीप्य के अर्थ में। इसमें अनुत समया एक सूत्र था। समया का मतलब होता है सामीप्य, ठीक है, समयानिक्षा करके द्वितीय विभक्ति में जाकर के अध्ययन करिए। द्वितीय विभक्ति में बड़े अच्छे से इस सब सूत्र को समझाया गया है। समय और निक्षा जब भी शब्द आ जाते हैं उनमें द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। वही सामीप्य के अर्थ में इसमें प्रयोग किया जाएगा विकल्प से, जैसे अनुवनम, तो अनुवनम इसमें पूरा वाक्य हो जाएगा। और इसका अगर अलौकिक विग्रह किया जाएगा तो वनस्य अनु, इस तरह से इसका लौकिक विग्रह हो जाएगा। अलौकिक विग्रह क्या होगा, क्योंकि ये स्या लगा हुआ है, तो जब ये स्या लगा हुआ है तो षष्ठी विभक्ति का एक वचन है, तो षष्ठी विभक्ति का एक वचन सुबंत में क्या हो जाएगा, सुबंत में ङस हो जाएगा। ठीक है ना, सुबंत नहीं बोलता हूँ मैं, बार बार सुबंत बोल जाता हूँ। सुप प्रत्यय के अंतर्गत ङस जो प्रत्यय है वो षष्ठी विभक्ति के एक वचन के अंतर्गत आता है, तो ये बन जाएगा वन, यहाँ लिख देता हूँ मैं, वन ङस अनु। ठीक है, इस तरह से ये अलौकिक विग्रह हो जाएगा। थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है, अधिक दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही अगला है उदाहरण फैलाव के अर्थ में। ये सूत्र आता था यस्य चायाम। यस्य च आयाम का, आयाम का मतलब क्या होता है? आयाम का मतलब होता है फैलना या फैलाव। फैलना या फैलाव से तात्पर्य क्या है? जैसे आपने नाम सुना होगा प्राणायाम, ठीक है, दूसरा सुना होगा व्यायाम। ये जो शब्द हैं ये दोनों आयाम आयाम से बने हैं और आयाम से यहाँ पे भी प्रयोग किया गया है फैलाव के अर्थ में। अनुगंगम, तो आयाम का मतलब होता है विस्तृत या फैलाव में। तो अनुगंगम या प्राणायाम, थोड़ा सा प्राणायाम को समझा दूँ। प्राण आयाम, प्राण का फैलाव। जब भी कहा जाए कि प्राणायाम करिए तो उसमें शारीरिक गतिविधियां बंद होती हैं, केवल श्वास से संबंधित जितने भी कार्यक्रम होते हैं, जितनी भी क्रियाएं होती हैं, सब की जाती हैं, इसीलिए उसका नाम प्राणायाम रखा। उसमें क्या होता है, प्राणवायु जो है आपकी फैलती है, शरीर के रेशे रेशे सेल सेल्स तक, कण कण तक पहुंच जाती है। सेल्स होता है इसमें सबसे छोटी इकाई, वहाँ तक पूरी प्राणवायु फैल जाती है, इसलिए उसको बोला जाता है प्राणवायु, उसका प्राण का फैलना, विस्तृत होना। व्यायाम में क्या होता है, व्यायाम कहते ही प्राणवायु पर ज़्यादा ध्यान ना दे करके केवल शारीरिक गतिविधियाँ की जाती हैं। इसमें दौड़ हो सकती है, वर्जिश हो सकती है, उठक बैठक हो सकती है, पुशअप हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है इसमें, वो जिससे कि शरीर का फैलाव हो, शरीर की मसल्स बने, वो व्यायाम कहलाता है। उसमें शरीर को आयाम होता है, शरीर का फैलाव होता है। इसी तरह से जब किसी क्षेत्र में फैलाव की बात आ जाएगी तो उसमें अव्ययीभाव समास होता है। अनुगंगम जैसे शब्द है इसमें, अनुगंगम से तात्पर्य क्या है?
यानी कि अगर अनुगंगम के आगे हम वाराणसी शब्द लगा दें तो इसका तात्पर्य हो जाएगा कि वाराणसी गंगा के किनारे किनारे बसा हुआ है, गंगा के किनारे किनारे फैला हुआ है, ये इसका अर्थ हो जाएगा। तो गंग, इसका जो अलौकिक विग्रह होगा वो क्या होगा, गंगाया अनु, षष्ठी विभक्ति का प्रयोग है, गंगा के किनारे किनारे। तो जब षष्ठी विभक्ति का प्रयोग है, वैसे तो इस सिद्धि को करके बताता मैं आपको, लेकिन बोर्ड पे नहीं है ये, और ना ही बोर्ड पे मैं समझ रहा हूँ कि इसकी सिद्धि की ज़रूरत है। सिद्धि की ज़रूरत होती तो वीडियो बड़े अच्छे से देखा जाता। पिछले मैंने अव्ययीभाव समास के वीडियो देखे हैं, उसको कोई देखने का मन ही नहीं है लोगों का, शायद वो बहुत विद्वान हैं और मुझे नहीं लगता कि कितने लोग जानते होंगे इनका संधि करना, सिद्धि करना। खैर वो अपना विषय है, आप क्या चाहते हैं, सब लोग कंपटीशन की दौड़ में है ना, इसलिए इस चीज़ को नहीं ध्यान दे रहे हैं। जब पढ़ाने बैठेंगे नौकरी लगने के बाद तब समझ में आएगी कि ये कुछ गड़बड़ हो गया। खैर उनका विषय है वो। तो अनुगंगम जो शब्द बनेगा वो ऐसे बनेगा। फिर षष्ठी का जब प्रयोग किया जाएगा अलौकिक विग्रह में तो षष्ठी का सुप प्रत्यय प्रयोग किया जाएगा, उसके बाद में अनु का प्रयोग किया जाएगा। इस तरह से ये सिद्ध कर दिया जाएगा। उम्मीद है ये छोटा सा प्रयास है और आज के बाद में अगर ये सफल रहा तो कुछ वीडियो हम इस तरह से देने का प्रयास करेंगे जिससे कि आपको कम समय में ज़्यादा चीज़ें हम दे सकें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।